अब इस वीडियो में अब इस वीडियो में हम लोग सेमसंग गैलेक्सी S6H प्लस और आइफून सेवन प्लस का स्पीड टेस्ट केमपैर्जन करेंगे उससे पहले अगर आप लोग चैनल पे नए है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें क्योंकि मैं टेक्नोलोजी से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ अब इनके स्पेसिकेशन की बात कर लेते हैं तो जो गैलेक्सी S6H प्लस है उसमें 4GB RAM है और Exynos का 7420 चिप सेट है 5.7 इंचिस की स्क्रीन है और 3000 इमेज की बैटरी है 2015 में ये फून आया था जबके जो iPhone 7 Plus है ये 2016 में आया था और इसमें जब वो अपना Apple का A10 Fusion चिप सेट है और 3GB RAM है और इसकी जो स्क्रीन है वो 5.5 इंचिस की है तो स्पीड टेस्ट शुरू कर लेते हैं इनका जी दोस्तों तो इस दफ़ा हम लोग S6 Edge Plus और iPhone 7 Plus इनका स्पीड टेस्ट करेंगे पता लगेगा हमें कि किसकी परफॉर्मेंस जब बहतर होने वाली है सबसे पहले दोनों की memory देख लेए इस की इसकी memory में भी कुछ नहीं और इसकी memory में भी नहीं अच्छा दोनों जो जो है वो सेम वाई-फाइ नेटवर्क पर तो बिलकुल टेस्ट होने वाला है सबसे पहले हम दोनों को जो है वो restart करते हैं पहले power off करना पड़ेगा ताके हम रिस्टार्ट कर सके हैं ओके तो दोनों फून जो हैं वो अब पावर आफ हो चुके हैं में रिस्टार्ट करते हैं थ्री टू वन गो तो यह फून जो है वो पता नहीं लेट सी काफी टाइम ले लेता है सेवन प्लस भी रिस्टार्ट होने में ओके सिक्स प्लस यहां पर तेज़ था और आइफून सैवन प्लस भी इतना जादा फर्क नहीं था थोड़ा से पीछे था ओके तो अब हम लोग जो है वो एप्स को ट्राइउट करते हैं दोनों में फून डाइलर्ट राइउट करते हैं सबसे पहले 321 गो आइफून सैवन प्लस तेज़ है अच्छा अब यहां पे हम लोग यूट्यूब लगा लेते हैं दोनों में 321 गो फून सैवन प्लस इदेर काफी तेज़ है दोस्तों यह जो है यह हमारा चैनल है शाफे इंटेक के नाम से इस चैनल को अगर आप लोगों ने सबस्क्राइब नहीं किया हुआ अभी तक तो यह बहुत खलत बात है इसको सबस्क्राइब करें और बेल आइकन का निशान दब पूरी है अच्छा तो यूट्यूब हो गई अब हम लोग जो है वो दोनों के डीफॉल्ट ब्राउजर जो है सफारी वर्सेज इंटरनेट यह ट्राइब कर लेते हैं यहां पर यह तेज था आइफून सैवन प्लस अच्छा अब हम मैसेज़स ट्राइब कर लेतें दोनों म यह दोनों में हमारे पास शेर रिट है शेर ट्री टू वन गूँ अगें तेज है तो ओवरल सेवन प्लस यह आगे जा रहा है भी तक तो काफी टाइम लिए सिक्स प्लास नहीं हाँ पर अच्छा अब हम लोग दोनों में स्टेटिंग्स ट्राइब कर लेतें सेटिंग्स द है 11.1.1 और यह नुगर्ट पर चल रहा है ठीक होगे यहां पर अच्छा दोनों में गेम्स ट्राइब कर लेते हैं उससे भी हमें आइडिया हो जेका इनकी स्पीड का सब्सर्फर्ज यह गेम है ओके सैवन प्लस बहुत तेज़ था यहां पर बहुत जादा फर्क था ट्राफिक रेसर अगे तो यहां पर आगे निकल गया फॉर्चुनेटली ओके तो अब हम लोग यहां पर क्याट राउट कर लें हमारे पास इधर इंस्टाग्राम है 321 गो ओके तो सैवन प्लस यहां पर भी थेज़ था अच्छा कैलकुलेटर है हमारे पास दोनों फून्स पर यह चेक कर लेते हैं किसमें फास्ट है ओके सैवन प्लस थेज़ था विदाउट अच्छा दोनों में हमने अभी तक कैमरा नहीं चेक किया तो यह कैसा सकता कि कैमरा के बगार एक स्पीड टेस्ट निकल जे ओके तो सैवन प्लस थोड़ा सा थेज़ था लेकिन बिल्कु स्प्लिट सेकंड का फर्ख था बिलकुल माइनर सा फर्ख था ओके वट्साप है मारे पास ओकर यह सिक्सट प्लस थेज था यहां पर एपस्ट वर्स प्ले स्टुर प्ले स्टॉर थेज़ था और बाद में तो डोनों फुन में क्लॉक भी हमारे पास यह चेक कर लेते हैं य यह भी 7 plus पे देज़ देज़ तो अब टाइम आगे मेमरी मेनेजमेंट चेक करने का दूनों फून की तो यह देख लेते हैं फून डाइलर दूनों की मेमरी में है यूट्यूब ओके तो यह दोनों ने रिफ्रेश किया है यह वह अप्लिकेशन ओके तो अब हमारे पास यहां पर सफारी और इंटरनेट है यह भी यह यहां पर तो रिलोड हुए ओके और देख लेते हैं हम यहां पर लेट सी लेट सी लेट सी मैसेज़ यह दोनों की अप्लिकेशन मेमरी में थे दोनों की अहीं शेयर चेक कर लेते हैं यह बहुत हैं दोनों की दोनों की मेमरी में थे ऑप्र ट्रय वन कर लेशेटिक चेक करते हैं ऊसके बाद हम गेम्स पे जाएंगे यह भी थे तो अभी तक ठीक ही चल रही है कोई इतनी बुरी तो मेमरी में रखने से नकाम रहा एक सेट प्लस ट्राफिक रेसर लो जी यह भी रिलोड करती सेवन प्लस में देख लेते हैं ओके इसकी मेमरी में है तो पता लग गया हमें कि कि एक सेट प्लस इतना भी बहतर नहीं है थोड़ी सी कमी है इसमें और कर लेते हैं यहां पर कैलकुलेटर यह है बेसिक अप्लिकेशन तो रखी रहा है एक निकल गी बाकि हमने हमें पता तो लग गया मेमरी मैनेजमेंट का कि कैसी है सेट प्लस पर सैवन प्लस पर तो जो मेर है एक स्पीटेंस रहा है वह बहुत अच्छी है मेमरी मैनेजमेंट तो उसमें कोई मसला नहीं अब यह देखें बेसिक अप्लिकेशन हैं सारी कुछ हैवी स्टफ जो है वह यह रिलोड कर देता है तो अब हम लोग जो है वह एक यहां से निकाली बराबर हो गया अब हम इन है फिर से रिस्टार्ट करेंगे उस तो हमें पता लगेगा कि अब कौन सा फास्ट होता है रिस्टार्ट करने में ओके तो दोनों फूंस जो है वह आप आप रफ हो चुके हैं अब इन्हें रिस्टार्ट करते हैं 321 गो ओके लट सी वाट हैपन्स सैमसंग एपल एसिक्स एच प्लस सेवन प्लस लेट सी यह तो आइफून सेवन प्लस लग रहा जीज़ेगा और ऐसे ही हुआ थोड़ा सा फार्ग था फिर बाट ओवराल दोनों की पर्फॉर्मेंस जो है वह ठीक है तो इससे आप लोगों को कुछ पता लगया हो गए इनकी पर्फॉर्मेंस का जी दोस्तों तो उम्मीद करते हूं कि आप लोगों को यह स्पीटास पसंद आया होगा आइफून 7 प्लस और S6H प्लस का अब दोनों जो हैं तो थोड़े से पराने फून लेकिन अपनी अपनी कमपनी इसकी तरफ से फ्लैक्शेप फून है तो उम्मीद करते हूं कि आप पसंद आया होगा आप वीडियो को एक लाइक देते हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ चैनल तो जरूर सब्सक्राइब कर लें और शेयर कर दें वीडियो ताकि हमारी कम्यूटी ग्रोह सके मैं भी अपनी तरफ से मजईद कोशिश करूँगा कि अच्छी अ अपना ख्याल रखिएगा अल्ला हाफिज